शीश दिए गुरु मिले तो भी सस्ता जान। गुरु पूर्णिमा की आप सभी को विशेष शुभकामनाएं। वक्त और समझ एक साथ में खुशकिस्मत लोगों को ही मिलती है, क्योंकि अक्सर वक्त पर समझ नहीं होती और समझ आने पर वो वक्त नहीं रहता। वेद पढ़ना तो आसान है, किंतु जिस दिन आपने किसी की वेदना को पढ़ लिया तो समझिए आपने ईश्वर को पा लिया। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और गुरु पूर्णिमा के इस विशेष एपिसोड में। समर्थों का स्नेह समर्थन मिलने पर छोटों को, असमर्थों को लाभ ही लाभ मिलता रहता है, फायदा ही फायदा रहता है। छोटी सी टिटरी को समुद्र से अंडे वापस लौटाने में यदि अगस्त मुनि का सहयोग नहीं मिलता तो जन्म भर समुद्र में चोंच भर भर के वो बालू डालते रहने पर भी अपने काम में सफल नहीं हो पाती। चंदन वृक्ष के निकट उगे हुए झाड़ झंखाड़ भी सुगंधित हो जाते हैं। निजी प्रयत्न से, पर्सनल एफर्ट से शायद ही कोई इस प्रकार के लाभ से फायदा उठा पाता है, लाभान्वित हो पाता है। स्वाति बूंदों की वर्षा से सीप में मोती और केले में कपूर, बांस में वंशलोचन उत्पन्न हो जाने की उपलब्धियां हाथ लगती है। वैसा सुयोग न मिले तो बेचारे यथास्थिति में ही पड़े रहते हैं। बेल जमीन पर फैल सकती है क्योंकि उनकी कमर पतली होती है, किंतु यदि उसे किसी पेड़ से लिपट जाने का अवसर मिल जाए तो उतनी ही ऊंची उठ सकती है जितना कि पेड़ ऊंचा होता है। बच्चे के हाथ में पतंग की डोर थमा देने से दो पाँच रुपए की पतंग भी आकाश में हवा से बातें करने लगती है। बांस की पतली सी नली जब किसी वादक के हाथ लग जाती है तो उसका सुंदर स्वर हजारों का मन मोह लेता है। अन्यथा पतले से बांस का क्या उपयोग, उसकी निजी हैसियत तो कूड़ा ढोने की टोकरी बने जितनी ही होती है। लकड़ी के तख्ते जब बड़े के हाथों नाव बनते हैं तो माझी के द्वारा चलाए जाते हैं, तो वे नाव बनकर नदी पर तैरते हैं और अपनी पीठ पर बिठा करके सैकड़ों को आए दिन इधर से उधर पार लगाते हैं। फूल पुष्प खेत में खड़े रहते हुए सूखने पर मुरझा करके जमीन पर आ गिरते हैं, किंतु यदि उन्हें माली का संयोग मिल जाए तो गुलदस्ते के रूप में सज करके मेज पर बैठ सकते हैं और भगवान के गले का हार बन सकते हैं। संगति की महिमा ऐसी ही है, साथ रहने का चमत्कार जितना समझा जा सके उतना ही कम है। कोयले की दुकान पर बैठने से कपड़े काले होते हैं, काजल की कोठरी में घुसने पर कहीं न कहीं दाग लगता ही है, किंतु इत्र बेचने वाले की दुकान पर जा बैठने पर नाक को सुगंध मिलती है और कपड़ों तक वैसे ही गंध आ जाती है। शराब का लेबल लगी शीशी में गंगाजल भरा होने पर भी उसे शराब ही माना जाता है, किंतु गंगाजली में निमित्त बनने वाली विशेष प्रकार की शीशी में शराब बनी होने पर भी शराब उसमें डाल करके भी लोगों की दृष्टि में वह गंगाजल ही समझी जाती है। शराब की दुकान पर बैठे हुए शराबी माने जाते हैं और वेश्या के घर से निकलता हुआ निकला हुआ कपड़ा सीने वाला दर्जी भी व्यभिचारी समझा जाता है, किंतु देवालय में जो चटाई बिछा करके बैठे हुए भक्त माने जाते हैं और लाइब्रेरी में बैठे रहने वाले विद्वान। नाले का पानी जब नदी में मिल जाता है तो उसकी गंदगी समाप्त हो जाती है और पवित्र जल में उसकी गणना होने लगती है।
हिंसक पशुओं के क्षेत्र में घूमने वालों पर मरने का भय ही लगा रहता है, पर भेड़ पालने वाले दूध, बच्चे और ऊन का लाभ उठाते हैं। यह संपर्क का ही लाभ है और संपर्क का ही भय है। भगवान राम की सहायक होकर के गिलहरी अजर अमर हो गई। केवट, सबरी और अहिल्या की शिला का उद्धार हो गया। नल नील के पत्थर तैरने लगे और हनुमान जी पर्वत उखाड़ने, समुद्र लांघने में समर्थ हो गए। यह संयोगवश मिला होता तो वे पिछली गई गुजरी स्थिति में ही बने रहते। सुग्रीव को अपना खोया हुआ राज्य कैसे वापस मिलता और विभीषण को सिंहासन पर बैठने का अवसर कहाँ मिलता। मेनका के संपर्क में विश्वामित्र बदनाम हो गए। शकुंतला कण्व ऋषि के आश्रम में पलने पर चक्रवर्ती भरत की माता बन गई। सीता रावण की अशोक वाटी में कम रहने भर से बदनाम हो गई, अग्नि परीक्षा दे दी, फिर भी धोबी द्वारा लांछित की गई और इतने पर भी घर छोड़ने को विवश की गई। किंतु जब वे वाल्मीकि के आश्रम में रही तो न केवल वे तपस्विनी बनी, वरन अपने दोनों पुत्रों को भी इतना समर्थ बनाने में समर्थ हो गई जितना वे अयोध्या में रहकर के शायद ही बन पाते। पांडव अपने दुर्गुणों से राजपाट और द्रौपदी जुए में हार गए थे, वनवास में मारे मारे फिर रहे थे, किंतु कृष्ण का संयोग मिल जाने से महाभारत जीत सके और चक्रवर्ती शासक बन सके। रीछ कन्या जामवती और टेढ़े मेढ़े कुबड़े शरीर वाली कुब्जा कृष्ण की पत्नी बनी। इससे सहयोग समर्थन प्राप्त कर लेने के अतिरिक्त और क्या कहा जाए। कालिदास के तोता मैना संस्कृत में भाषण करते थे। दूसरी ओर एक चंदन पूजा राखत में एक घर वधिक प्रयोग वाली उक्ति चरितार्थ होती भी देखी गई है। नारद के क्षणिक सानिध्य परामर्श से ध्रुव, प्रहलाद, वाल्मीकि, पार्वती, सावित्री आदि का स्तर कितना बदल गया। अंबपाली, अंगुलीमाल, अशोक आदि को बुद्ध की समीपता ने कायाकल्प जैसी स्थिति में बदल दिया। दत्तात्रेय का कुत्ता और शिव जी का बैल पशु होते हुए भी देवताओं की श्रेणी में गिने गए। निर्धन और अशिक्षित लड़की किसी संपन्न के साथ में विवाह होने पर दूसरे ही दिन लाखों करोड़ों की मालकिन बन जाती है। ऋषि पत्नियां उतनी तपस्वी और विद्वान नहीं थी तो भी अपने पतियों की गरिमा के अनुरूप जगत प्रसिद्ध और परम सम्मानास्पद बनी रही। स्वामी समर्थ के बिना शिवाजी क्या रह जाते और चाणक्य से अलग रहकर के चंद्रगुप्त की क्या हैसियत रहती। परमहंस के बिना विवेकानंद और विरजानंद के बिना दयानंद वह नहीं बन पाते जो वो बन गए। गांधी जी से अलग विनोबा जी की कितनी गरिमा रह जाती। पारस छूकर के लोहे का सोना बन जाने की बात जगत प्रसिद्ध है। अमृत पीकर के प्राणी अजर अमर हो जाते हैं। कामधेनु का दूध पीने वाला कभी वृद्ध नहीं होता और कल्पवृक्ष की छाया में बैठने वाले को सभी कामनाएं पूर्ण हो जाती है, ये हम सभी को मालूम है। संगति की महिमा अपार है और यदि आत्मा को परमात्मा का सानिध्य मिलता है तो उसी में समर्पित हो जाता है। तो आग के संपर्क में आते ही ईंधन में जिस प्रकार की ऊर्जा का आविर्भाव होता है वैसी ही स्थिति जीव की ब्रह्म के साथ में मिलने पर हो जाती है। पानी जब दूध में मिल जाता है तो दोनों एक भाव बिकते हैं। महामानवों के संपर्क में आने से शूद्रता हटती है और महानता की गरिमा सिर पर आकर के विराजित हो जाती है। राजा के अर्दली की भी अपनी शान और इज्जत होती है और इसमें व्यक्तिगत प्रभाव कम और महानता के साथ में जुड़ जाने की गरिमा अधिक होती है। पृथ्वी को सूर्य का संतुलित अनुदान मिला और वह इतनी सुंदर संपन्न बन गई जितनी कि परिचित ग्रह मंडल में किसी की भी वरिष्ठता इतनी नहीं दिखती।
चंद्रमा दूर होते हुए समुद्र में ज्वार भाटे को उठाता है और अंधेरी रात्रों को प्रकाशवान बनाता रहता है। यह महानता की गरिमा है जो अपने संपर्क में आने वाले को अनायास ही प्रभावित करती है। गुरु की महिमा केवल शिष्य ही समझ सकता है। शिष्य जानता है कि मेरे गुरुदेव सर्वज्ञ हैं, वे मेरे चराचर जगत के संपूर्ण रहस्यों के एकमात्र ज्ञाता है, वे सर्वशक्तिमान हैं। बड़े बड़े देवता भी उनकी शक्ति से शक्तिमान होकर के अपना अपना काम कर रहे हैं। वे परम कृपालु है। शिष्य गुरु का उत्तराधिकारी है, अर्थात गुरु का ज्ञान ही शिष्य के रूप में अभिव्यक्त हुआ है। ज्ञान की दृष्टि से परमात्मा गुरु और शिष्य एक है। इस एकत्व के बोध में ही शिष्य की पूर्णता है। गुरु वर्ण करने का तात्पर्य उस व्यक्ति की आत्मा के साथ में अपनी आत्मा को जोड़ देना है, जिस प्रकार हिमालय से निकली हुई नदी समुद्र में मिलने के लिए मचलती है। राह के कांटों, पत्थरों और शिलाओं से टकरा करके भी बिना रुके अविरल गति से बढ़ती है। वही लगन शिष्य में हो तो अपने गुरु से मिलने की, तभी शिष्य धर्म की सार्थकता है। मनुष्य का मस्तिष्क एक बगीचा है। इसमें तरह तरह के मनोभाव, विचार, इच्छा, वासना रूपी वृक्ष हैं। इनमें से कितने ही अनावश्यक है। जिस तरह बगीचे में कितने ही पौधे झाड़ झंकार अपने आप उग जाते हैं, वे बड़े तो बगीचे को नष्ट कर देते हैं, खराब कर देते हैं। मालिक का काम ही है वह उन्हें उखाड़ फेंके और तरह तरह के सुंदर उपयोगी पौधों को रोप रोप करके बगीचे की शोभा बढ़ाए। यही कर्तव्य गुरु का है। वे भी इसी तरह अपनी बुद्धिमत्ता से, दूरदर्शिता से, चतुरता से शिष्य की शिष्यता बढ़ाते हैं। बिना गुरु कृपा के विषयों का त्याग दुर्लभ है, तत्व दर्शन दुर्लभ है। गुरु की ज्योति है जो आपके मार्ग को सहज बनाती है अपने अनुभवों से। गुरु की कृपा से संसार के समस्त मार्गों को सहज बनाते हैं अपने अनुभवों से। गुरु की कृपा से संसार के समस्त सुख और स्वर्ग की संपदा प्राप्त हो सकती है, जो कि योगियों के लिए भी दुर्लभ है। आचार्य के बिना पराशक्ति स्वरूपा ब्रह्म विद्या स्वधिस्थिति नहीं होती। शुक्रदेव ऋषि को बिना गुरु के उपदेश के स्वतः आत्मज्ञान हुआ था। उनकी वासनाएं स्वतः निर्वृत्त हो गई थी, परंतु वह ज्ञान दृढ़ न होने के कारण उनके मन को शांति नहीं हुई। उन्हें अपने ज्ञान पर विश्वास नहीं हुआ, इसलिए अपने पिता व्यास जी के आदेश से उन्हें जनक के पास में ज्ञान ग्रहण करने जाना पड़ा। धर्म का उपदेश दे, तम का विनाश कर ज्ञान रूपी ज्योति से प्रकाशित हो, देव गंधर्वादि से जो स्तुत हो, उन्हीं साक्षात देव की संज्ञा गुरु है। इस संसार में समस्त प्रकार के दुखों का पल तभी तक देहधारियों को घेरे रहता है और उन्हें भरमाता रहता है जब तक गुरु से मिलन नहीं होता। कबीर ने कहा है, गुरु कुमार शिष्य कुंभ है, गढ़ी काढ़े खोट, भीतरी भीतरी सहज करी, बाहरी बाहरी चोट। अगर आप में प्रहार सहन करने की क्षमता है तो आप निश्चित ही दीपक अथवा कलश बन जाओगे, अन्यथा मिट्टी के लौंदे हो और वही रह करके अंत में मिट्टी में मिल जाओगे। गुरु के जीवन का कर्तव्य, लक्ष्य और आकांक्षा सब कुछ शिष्यों के लिए ही समर्पित होती है और सच तो यही है कि गुरु को अपने शिष्यों के बीच में बैठकर ही वास्तविक आनंद आता है। सभी महान पुरुष, चाहे वह तुलसी हो, सूरदास हो, महात्मा बुद्ध हो अथवा महावीर हो, सभी ने कठिनाइयां झेली, ठोकरें खाई और उन्हीं ठोकरों से उन्हें दृढ़ मजबूत बनाया। वे भी हमारी तरह ही सामान्य मनुष्य थे।
आत्मविश्वास ने, गुरु के प्रति निष्ठा ने उन्हें मजबूत बनाया। आप में और उनमें कोई अंतर नहीं है। अगर आप भी अपने में इन गुणों को समाहित कर दें तो आप भी महापुरुष बन सकते हैं। आज रामदास जी से ज्यादा हम कबीर को जानते हैं, गुरु द्रोण से पहले हम अर्जुन को जानते हैं, रामकृष्ण परमहंस जी से पहले विवेकानंद जी को जानते हैं, गुरु अगस्त्य से पहले सिकंदर को जानते हैं, चाणक्य से पहले हम चंद्रगुप्त का नाम लेते हैं। ये गुरु महान हुए हैं। गुरु स्वयं चाहते हैं कि अपना सर्वस्व, अपना ज्ञान अपने शिष्यों को दें। गुरु की सबसे बड़ी विशेषता है वह उन्हें समर्थ, योग्य और अद्वितीय बनाए, जिससे शिष्य जीवन में सफलता प्राप्त करे। कोई गुरु नहीं चाहता कि मेरा ही नाम हो, मैं ही दुनिया में पूजा जाऊं, ऐसा कहीं संभव नहीं है। समर्पण हाथ जोड़ने में नहीं होता, न ही आरती से समर्पण का तात्पर्य। अपनी ईर्ष्या, द्वेष, वासना, माया, मोह से अपने को हटा करके मात्र उस काम को करें जो गुरु आज्ञा है। जिस तरह एकलव्य ने गुरु आदेश पर अपना अंगूठा काट करके दे दिया था, जिस तरह उपमन्यु ने गुरु धौम्य के आदेश के अनुसार भूखा रह करके गुरु वचन निभाया, जिस तरह कृष्ण और सुदामा ने भीगते हुए वन में रात गुजारी मात्र जलावन के लिए लकड़ियां लाने के लिए। अतः साधना पथ में गुरु से मिलन में ऐसा ही समर्पण, निष्ठा, विश्वास, प्रवाह हृदय में आवश्यक है। शिष्य के पास में केवल और केवल श्रद्धा, भक्ति, समर्पण, यही सब मूल पूंजी है और केवल इस पूंजी के सहारे शिष्य अपने आत्मघट में प्रकाश पुंज गुरु को स्थापित कर अपने संपूर्ण जीवन को आलोकित कर सकता है। इसीलिए शास्त्रों में कहा हुआ है, शीश दिए गुरु मिले तो भी सस्ता जान। एक बार फिर आप सभी को गुरु पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं और आप सभी के गुरुओं को मेरा प्रणाम। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, आपके गुरुदेव आपकी रक्षा करे, आपको ज्ञान दे। बहुत बहुत धन्यवाद।